भाजपा के नए प्रदेश अध्यक्ष को लेकर सुगबुगाहट तेज हो गई है। हैदराबाद में राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक है और माना जा रहा है कि बैठक के दौरान भी प्रदेश अध्यक्ष के नामों को लेकर मंथन होगा और शीघ्र ही केंद्रीय नेतृत्व के स्तर पर ऐलान भी किया जाएगा।
भारतीय जनता पार्टी को इस बार 2024 और 2025 सामने उसका लक्ष्य है। ऐसे में निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी जो लोकसभा का जो 2024 में चुनाव होगा उसमें भी मैक्सिमम स्ट्राइक रेट चाहेगी अपना बेहतर हो और भी बेहतर हो, बेहतर तो है ही है, उससे भी बेहतर हो। और उसके बाद 2025 2025 में वो क्लीन स्वीप करने के इरादे से वो उतरेगी। तो इसलिए उस लिहाज से जो भी भारतीय जनता पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष होगा उस पर देखिए उसके जो भारतीय जनता पार्टी के जो कोर वोटर हैं, जो अपर कास्ट का जो उसका वोट रहा है वो तो उसके साथ में है ही है, उसमें तो थोड़ा सा भी माने सेंधमारी नहीं हो सकती है किसी दल की। लेकिन वह पिछड़ी पिछड़ा और अति पिछड़ा समाज का वो निश्चित तौर पर अपर कास्ट से भी अगर मिल जाएगा तो कहीं कोई दिक्कत नहीं है सवर्ण समाज से, लेकिन पिछड़ा और अति पिछड़ा निश्चित तौर पर वो चाहेगा कि उस जाति से मेरा वोटर वोटर हो ज़्यादा, और जैसे समाज से कोई अगर यदि प्रदेश अध्यक्ष बनते हैं वो बेहतर होगा। पिछड़ी जाति से अगर मान लीजिए कुर्मी से भी बनते हैं तो या फिर अन्य माने दलित समाज से बनते हैं तो यह बेहतर माने इनके लिए परफॉर्मेंस होगा, क्योंकि वो उसकी लड़ाई तो मुख्य विपक्षी पार्टी राष्ट्रीय जनता दल से है। तो राष्ट्रीय जनता दल से मतलब कि वो अगर हर विधानसभा क्षेत्र में 10 परसेंट भी अगर वोट अगर यदि कट कर लेता है वो मुख्य विपक्षी पार्टी का, तो वो निश्चित तौर पर वो 100 परसेंट स्ट्राइक रेट फिर भारतीय जनता पार्टी का हो जाएगा। इसमें कहीं कोई दो मत नहीं। तो उसी लक्ष्य को देख करके ही वो साधने के वो राजनीतिक समीकरण बना करके वो उसी ओर भारतीय जनता पार्टी का नज़र है इस बार के।
भाजपा के लिए ये तो निश्चित रूप से चुनौतीपूर्ण होगी, चूँकि ये जिम्मेवारी वैसे लोगों के कंधों पर डाली जाएगी जिनके माध्यम से 24 के चुनाव को साधा जा सके और 25 के विधानसभा चुनाव को साधा जा सके। बिहार में भी वो इस बार चयन में वो बड़ी सतर्कता बरतेगी कि एक वैसे व्यक्ति को जिम्मेवारी दी जाए जिसके कंधों पर अगर हमने जिम्मेवारी दी कि चुनाव की रणनीति कैसे तैयार करनी है, परिणाम में चीज़ों को कैसे बदलनी है, कैंडिडेट का चयन में कैसे वो लिस्टिंग करेंगे, कैसे वो संगठन की धार को मजबूत करेंगे। भाजपा की जो स्ट्रेटजी रही है, इधर अगर कुछ दिनों से देखा जाए तो अध्यक्ष के तौर पर कोई लोकसभा के सदस्य को ही ये जिम्मेवारी दी जाती है और लोकसभा सदस्य को जिम्मेवारी इसलिए दी जाती है कि वो केंद्रीय नेतृत्व से वो संपर्क में रहे। ठीक है, प्रदेश स्तर के भी नेता को अध्यक्ष की जिम्मेवारी दी गई है, लेकिन केंद्रीय स्तर पर जब से भाजपा केंद्र में सत्ता में आई है तब से देखा जा रहा है कि कोई ना कोई लोकसभा के सदस्य को ही ये जिम्मेवारी दी जा रही है। दूसरी चीज़, ओबीसी वोटरों को साधने के लिए ओबीसी जो सदस्य हैं लोकसभा के या कोई वैसे चेहरे जो ओबीसी को सीधे सीधे अपील कर सके, उनको जोड़ करके रख सके, इधर बीजेपी वैसे प्रदेश अध्यक्ष के चयन में ज़्यादा गंभीरतापूर्वक ध्यान दे रही है या कह लीजिए कि वैसे ही लोगों को जिम्मेवारी दे रही है। अति पिछड़ा वोट को साधने की कोशिश की है, चूँकि भाजपा को तो एक तीसरा कोण बनाना होता है ना। अगर ओबीसी को लालू प्रसाद जी साधे हुए थे तो उसको तोड़ करके ईबीसी को और सवर्ण को साधे नीतीश कुमार जी। अब इनको लगता है कि ठीक है, वो सवर्ण तो हमारे साथ हैं, एक ट्रेडिशनली वो हमारे साथ हैं, जब कांग्रेस से हटे तो वो हमारे साथ जुड़ गए, लेकिन ओबीसी ईबीसी अभी फ्रैक्चर्ड हैं, तो वैसे लोगों पर ये दाव लगा रही है बीजेपी बिहार में जो ओबीसी और ईबीसी को साध सके। इस बार भी ऐसा उम्मीद की जा रही है कि किसी उसी वर्ग से किसी व्यक्ति को प्रदेश अध्यक्ष की जिम्मेवारी दी जाएगी, क्योंकि इनका हैदराबाद में दो तीन को जो नेशनल एग्जीक्यूटिव की बैठक है, चीज़ें तय हो जाएगी और जब इनका टेन्योर ख़त्म होगा तो अगले जो प्रदेश अध्यक्ष होंगे उन्हीं के बीच से, ओबीसी के बीच से ही किसी न किसी व्यक्ति को चुना जाएगा। चूँकि 24 का लोकसभा का चुनाव इनके लिए बहुत मायने रखता है।
भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष sanjay jaiswal का कार्यकाल जुलाई अगस्त माह में खत्म हो रहा है और नए नामों को लेकर चर्चा भी शुरू हो गई है। दावेदारों की फहरिस्त भी लंबी है, लेकिन केंद्रीय नेतृत्व के समक्ष चुनौती इस बात की है कि ऐसे चेहरे को सामने लाया जाए जिसके जरिए 2024 और 2025 चुनाव को साधा जाए और साथ ही साथ पार्टी के अंदर जो गुटबाजी चल रही है उसे खत्म किया जा सके। रंजीत, ETV Bharat, Patna.